Hello students, how are you? Myself MEETSIR. Welcome to MG's MATHS tutorial. तो स्टूडेंट्स आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं मेजरमेंट ऑफ एंगल। आज तक स्टैंडर्ड टेन तक आपने एंगल का मेजरमेंट किया है। आपने फिजिक्स में भी देखा होगा, आपने मैथ्स में भी देखा होगा कि हम एंगल मेजर करते थे या फिर एंगल का हम कंस्ट्रक्शन बनाते थे। वो सारे एंगल्स जो हमने देखे थे वो सिर्फ डिग्री मेजरमेंट में ही देखे थे। लाइक आपने 45 डिग्री का एंगल बनाया है, 90 डिग्री का एंगल बनाया है, थर्टी डिग्री का, 60 डिग्री का, इस तरह से आपने एंगल सारे कंस्ट्रक्ट किए हैं कि वो एंगल किस तरह से बनते थे। वो सारे एंगल डिग्री मेजरमेंट के थे। आज हम जो बात करने जा रहे हैं कि एंगल को डिग्री के अलावा रेडियन मेजरमेंट और फ्रेंच मेजरमेंट यानी फ्रेंच सिस्टम में मेजर करने के लिए उसमें भी हम कर सकते हैं, राइट। तो आओ बच्चों अब हम देखते हैं मेजरमेंट ऑफ एंगल। सबसे पहले देखते हैं मेथड टू मेजर एंगल, यानी एंगल को मेजर करने के लिए कितनी मेथड मेरे पास है। तो आप जानते हो कि अगर मैं एंगल को इस तरह से घुमाता हूं, एंगल बनता है एक रे एंड ये दूसरा रे, यानी ये उसका इनिशियल पोजीशन था और यही वो रे का फाइनल पोजीशन था। अब इन दोनों के बीच में जो बनता है वो होता है एंगल, राइट। अगर मैं यहां से एंटी क्लॉकवाइज घुमाता हूं इस रे को, तो यहां पे जो एंगल बनता है वो एंगल होगा पॉजिटिव, यानी कि आपने आज तक जितने भी एंगल बनाए वो सारे पॉजिटिव थे। यानी कि आप बोलते नहीं थे कभी भी कि थर्टी का एंगल बनाया तो थर्टी नेगेटिव थर्टी का बनाओ या फिर नेगेटिव फोर्टी फाइव का बनाओ। आज हम ये भी जानेंगे कि एंगल नेगेटिव भी होता है, वो किस तरह से, वो अब आगे देखते हैं, राइट। अगर एंटी क्लॉकवाइज लिया यानी यहां से इस तरह से घुमाया तो वो होगा पॉजिटिव एंगल, यानी जो भी वैल्यू आपको मिलेगी वो सारी वैल्यू पॉजिटिव होगी। अब मैं क्लॉकवाइज घुमाता हूं, फॉर एग्जांपल ये उसका इनिशियल पोजीशन है रे का और यहां से मैं रे को घुमाता हूं ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाया इसका मतलब होगा उसका मेजरमेंट वही रहेगा। अगर आपने 45 डिग्री का एंगल क्लॉकवाइज में बनाया तो वो 45 डिग्री ही रहेगा, लेकिन उसका डायरेक्शन चेंज हो गया, डायरेक्शन उसका एंटी क्लॉकवाइज में से हो गया क्लॉकवाइज। इसका मतलब वो एंगल को बोला जाएगा नेगेटिव 45। Is it clear? आगे मैंने दिखाया है कि हमने अलग-अलग क्वाड्रेंट्स देखे थे। ये होता था first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. ये क्वाड्रेंट जो भी मैंने डिपेंड किया वो कौन से बेसिस पे होते थे? X axis and Y axis. ये हमारी एक्स एक्सिस है, ये हमारी वाई एक्सिस है। हमने TRIGONOMETRY चैप्टर के अंदर देखा था कि ये एंगल जीरो, ये एंगल 90, ये एंगल 180 होता है। आपने जितने भी सारे सम किए हैं स्टैंडर्ड नंबर 10 के अंदर TRIGONOMETRY चैप्टर के अंदर, वो सारी वैल्यूज 0 से 90 के बीच में लाई करती थी। लेकिन अब आपको जो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में TRIGONOMETRY आएगी वो Zero, ninety, one eighty, two seventy, six thirty, इस तरह से रिवोल्यूशन उसका चालू ही होगा। फर्स्ट रिवोल्यूशन में 360 का एंगल कवर होता है, यानी अगर एक सर्कल घूमता हूं मैं यहां से लेकर के यहां तक, तो टोटल कितना एंगल मैंने मेजर किया, 360। अगर उसका दूसरा रिवोल्यूशन स्टार्ट करता हूं, यानी कि दूसरा रोटेशन चालू करता हूं, ये एक रोटेशन खत्म होने के बाद अगर मैं यहां पे गया तो ये एंगल होता है 450, आगे गया तो ये एंगल होता है 540, इससे भी आगे गया तो ये एंगल होता है 630, एंड उससे भी आगे निकला तो मेरा एंगल होता है 720। आफ्टर सेकेंड रिवोल्यूशन, एक रिवोल्यूशन खत्म हो गया, उससे मैं आगे गया, दूसरा भी खत्म किया तो एंगल कितना हुआ 720 डिग्री का, राइट। यहाँ पे मैंने दिखाया है, ये होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये होता है सेकेंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड और ये फोर्थ। अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज जाता हूं तो यहाँ पे एंगल आता है पॉजिटिव 60 डिग्री। अगर ये डायरेक्शन में चलता हूं यानी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाता हूं तो ये एंगल होता है नेगेटिव 45 डिग्री। तो स्टूडेंट्स अब देखते हैं system of measurement of angle, यानी कि एंगल को मेजर करने के लिए मेरे पास कितनी सिस्टम्स है। मेरे पास तीन सिस्टम है। First one is degree measurement, यानी जो आपने किया, जो आप अभी तक करते आ रहे थे वो। दूसरा है फ्रेंच सिस्टम यानी फ्रेंच मेजरमेंट। तीसरा है सर्कुलर मेजरमेंट। आओ इन तीनों के बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। First one is degree measurement. उसका डेफिनेशन क्या है? In this method one right angle divide into 90 equal part, जो आपने देखे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर ये कोई राइट एंगल है, ये राइट एंगल के 90 इक्वल हिस्से कर दिए मैंने, 90 इक्वल हिस्से, तो ये एक हिस्सा कहलाएगा 1 डिग्री। इसको दिखाया जाएगा 1, इसके ऊपर इस तरह से डॉट। ओके, अब one right angle is equal to 90 degree, ये आप जानते हो। अब आगे 1 degree is equal to 60 minute ऐसा होता है, उसको सिंबल की तरह से दिखाते हैं तो 60 के ऊपर एक डैश। आगे 1 मिनट is equal to होता है 60 सेकेंड्स, इसको दिखाते हैं 60 के ऊपर डबल डैश, राइट। अब देखते हैं फ्रेंच मेजरमेंट, जो यहाँ पे बहुत कम यूज में। चलो अब देखते हैं in this method one right angle divide into 100 equal part, यानी इसका मतलब होता है ये एक राइट एंगल है, इसको 100 इक्वल पार्ट में डिवाइड करो, एक सेम टाइप के होने चाहिए, यानी एक पार्ट को बोला जाएगा 1 ग्रेड। 1 ग्रेड को दिखाते हैं 1 जी इस तरह से, या फिर कैपिटल जी दिखा दो आप। ओके, ये होता है 1 ग्रेड। अब आगे 1 right angle is equal to 100 grades, इसको दिखाते हैं 100 जी, जी ये स्मॉल आएगा, राइट। अब 1 ग्रेड यानी एक ग्रेड को मैं कितने हिस्से में डिवाइड कर रहा हूं, 100 अगेन हिस्सों में, यानी ये होगा 100 मिनट्स, इसको दिखाते हैं 100, उसके ऊपर डैश। आगे है 1 minute is equal to 100 seconds, इसको दिखाते हैं 100, इसके ऊपर डबल डैश।
तो बच्चा अब हम देखते हैं सर्कुलर मेजरमेंट, जो बहुत ही काम का है। सर्कुलर मेजरमेंट आगे की TRIGONOMETRY यानी चैप्टर नंबर हमारा 3, ये डिग्री एंड सर्कुलर मेजरमेंट इसको दिखाते हैं रेडियन मेजरमेंट, ऐसा भी लोग बोलते हैं, राइट। उसके बेस पे ही चलने वाला है। चलो तो आओ हम बात करते हैं एक रेडियन क्या होता है वो। चलो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एक सर्कल बनाता हूं। अब मैं क्या कर रहा हूं, ओ ए मैंने एक ऐसी स्ट्रिंग ली, राइट, ओ ए स्ट्रिंग ली। अब मैंने क्या किया, इसकी लेंथ आर थी, वो, वो मेरे को मालूम है। फॉर एग्जाम्पल इसकी लेंथ मैंने 5 सेंटीमीटर ली, राइट। अब यही स्ट्रिंग को मैं यहाँ पे 5 सेंटीमीटर नाप के यहाँ पे लगा देता हूं, तो वो डिस्टेंस आता है ए टू पी जितना, यानी ये भी आर और ये भी आर। मैंने एग्जाम्पल लिया था, ये भी 5 सेंटीमीटर और ये भी 5 सेंटीमीटर, यानी यहाँ पे length of arc and radius both are same, ऐसा हम बोल सकते हैं। ओके, तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं, the ratio of length of arc of circle to the radius of circle, इसका मतलब length of arc to the radius of circle, इसका बोला जाएगा एक रेडियन, यानी जो आपका ये एंगल बना वो होगा 1 रेडियन। 1 रेडियन को हम दिखाते हैं 1 के ऊपर सी करके, राइट। अब हम उसका प्रूफ देखते हैं कि ये एल बाई आर क्यू हुआ, यानी एस बाई आर क्यू हुआ, वो हम देखते हैं। चलो हम और आप मिलकर स्टार्ट करते हैं उसका प्रूफ, राइट। मैं क्या कर रहा हूं, मेरे को ये चीज मालूम है, अगर लेंथ ऑफ आर्क मैंने बढ़ा दी तो एंगल भी बढ़ेगा, राइट। तो चलो देखते हैं यहाँ पे फ्रॉम डायग्राम, जो मैंने डायग्राम दिया है, हमें मालूम है A P is equal to R है and O A is equal to R है। कोई पॉइंट क्यू ऐसा ले रहा हूं मैं जो मेरे को यहां से ये डिस्टेंस मालूम नहीं है, राइट। ओ से क्यू का डिस्टेंस मेरे को मालूम नहीं है, तो इसको मैं बोलता हूं एस, इसको बोलता हूं मैं एस, राइट। ये क्या हुआ, लेंथ ऑफ आर्क ही है, राइट। ये एंगल ए ओ क्यू था, यानी ए ओ क्यू, ये एंगल को मेरे को मालूम नहीं था, तो मैंने क्या बोला, दिस एंगल इज थीटा। अब A P is equal to A O is equal to R, इतना मैं जानता हूं। अब मैं क्या करता हूं, एक चीज मेरे को मालूम है कि length of arc is directly proportional to the angle, या राइट। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, angle A O Q, A O Q upon angle A O P is directly proportional to, यानी ये एंगल ये आर्क के प्रोपोर्शनल में होगा, एज वेल एज ये जो एंगल बन रहा है ए ओ पी ये इसके प्रोपोर्शनल में होगा। तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, A O Q is equal to arc A Q, and यहाँ डिनोमिनेटर पे लिख सकता हूँ आर्क ए पी। ओके, अब मेरे को फाइंड करना है ये एंगल ए ओ क्यू, तो A O P is equal to के इस साइड पे चला जाएगा, राइट। एंगल ए ओ पी इस साइड पे चला गया, लेकिन ये आपको मालूम है ए ओ पी को हम क्या बोलते हैं, 1 रेडियन, रेडी। तो यहां पे लिखता हूं 1, यहाँ पे क्या बचा, arc A Q upon arc A P. लेकिन आर्क ए क्यू क्या था मेरे को मालूम नहीं था, तो मैंने क्या बोला इसको length of arc upon arc A P. इसको आर्क ए पी को मैं क्या बोलता हूँ, आर. तो यहाँ से एक रिलेशन मिलता है theta is equal to S by R. इसको हम इस तरह से भी लिखते हैं theta is equal to L by R. L का मतलब होता है length of arc and S का मतलब भी होता है लेंथ ऑफ आर्क। अब वन रेडियन को दिखाने का तरीका मैंने यहाँ पे दिखाया है। इसको वन कैपिटल आर लिखते हैं, वन उसकी डिग्री सी भी लिखते हैं और वन आर ए डी यानी वन रेडियन इसी तरह से भी हम दिखा सकते हैं, राइट। तो चलो बच्चों अब हम स्टार्ट करते हैं relation between degree and radian. मैंने आपको बोला था कि हमारी स्टैंडर्ड इलेवेंथ और ट्वेल्थ के अंदर हम सिर्फ दो मेजरमेंट ज्यादा पढ़ेंगे। वो कौन-कौन से हैं? Radian measurement and degree measurement, right. अब हम देखते हैं इन दोनों के बीच में कौन सा रिलेशन है, राइट। ये एक आपको मैं प्रूफ की तरह से दिखाऊँगा ताकि आपको समझने में आसानी रहेगी, राइट। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं उसका प्रूफ। सबसे पहले हमें मालूम है कि यहाँ पे O A is the radius, तो ओ ए रेडियस वाला मैंने एक सर्कल बना दिया। अब रे, ये जो रेडियस जितनी थी उतनी ही रेडियस मैंने यहाँ पे लगा दी, मतलब ये जो एंगल बनेगा वो एंगल कितना बनेगा, वन रेडियन का। ये आप जानते हो क्यों, क्योंकि ओ ए वो भी आर है एंड ए पी वो भी आर है। इसका मतलब रेडियस भी इक्वल है एंड लेंथ ऑफ आर्क भी इक्वल है, तो एंगल कितना होगा, वन रेडियन का। ओके, आगे ये मैं एक यहाँ से दूसरा एंगल भी ड्रॉ करता हूं जो आप जानते हो, ये एंगल इतना, यानी एक मैंने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की, ऐसा ही आप समझ लो। ओके, यानी एंगल ए ओ बी वो कितना होगा, 180 डिग्री। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो, it is two right angle. तो मैंने यहाँ पे लिखा है angle A O B is equal to two right angle is equal to 180 degree. अब हम जानते हैं कि ये जो उसकी लेंथ है, राइट, इसकी जो लेंथ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, इस एंगल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में है, राइट। तो हम ऐसा बोल सकते हैं अगर जो लेंथ ऑफ आर्क इंक्रीज हुई तो ऑब्वियस बात है कि यहाँ पे जो एंगल बन रहा है वो भी इंक्रीज होगा। हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि एंगल यहाँ पे इंक्रीज हुआ तो लेंथ ऑफ आर्क इंक्रीज होगी, राइट। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में है। इस तरह से मैं इसको इस तरह से लिखना चाहता हूँ, angle A O P upon angle A O B. अब ए ओ पी के प्रपोर्शनल में कौन सी आर्क होगी, आर्क ए पी। अब एंगल ए ओ बी के प्रोपोर्शनल में कौन सी आर्क होगी, आर्क ए पी बी। तो यहाँ पे ऐसा लिखा जाएगा arc A P upon arc A P B, right. लेकिन आर्क ए पी को हम जानते हैं, क्या जानते हो, आर्क ए पी का मतलब होता है R and arc A P B, arc A P B ये तो क्या हुआ, ये तो हाफ सर्कल हुआ, यानी आपको आपको ये पेरीमीटर, इसका मतलब सरकमफ्रेंस मालूम है सर्कल का, वो क्या होता है टू पाई आर, लेकिन यहाँ तो, यहाँ पे तो हाफ सर्कल है, तो उसका सरकमफ्रेंस क्या होगा हाफ सर्कल का, it is pi r only, right. तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूं pi r, angle A O P as it is रहेगा, लेकिन ए ओ बी ये आप जानते हो, एंगल ए ओ बी ये कितना है 180 डिग्री, या फिर आपको टू इंटू राइट एंगल यानी टू इंटू नाइन्टी डिग्री ऐसे भी आप लिख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने लिखा है two right angle, angle A O P is equal to one radian होता है, लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया है, angle A O P as it is रखा है, यहाँ पे टू राइट एंगल जो था वो इज इक्वल टू के उस साइड पे चला गया, तो वो क्या हुआ two into ninety degree into r upon pi r. यहाँ से आर आर की वैल्यू कैंसिल हो गई, टू इंटू नाइन्टी ये हुआ one eighty degree upon pi. लेकिन हम इसको तो जानते हैं एंगल ए ओ पी वो क्या है, वन रेडियन है ना वो तो, तो यहाँ पे लिखा जाएगा one radian is equal to one eighty degree upon pi. Is it clear? तो हम इससे भी लिख सकते हैं कि पाई रेडियन, पाई का मल्टीप्लिकेशन इसके साथ कर दिया तो ये क्या होगा, pi radian is equal to one eighty degree. तो हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि two pi radian is equal to three sixty degree, यानी यहाँ पे आपको दिखाऊं तो ये होता है 180 डिग्री, इसका मतलब ये हुआ पाई रेडियन, और ये पूरा सर्कल का जो एंगल है 360 का, इसको मैं ऐसे भी बोल सकता हूं it is two pi radian. अब हम ऐसा देखते हैं कि अगर एक डिग्री की वैल्यू आपको मालूम है तो वो रेडियन में किस तरह से कन्वर्ट होगी, वो इसी का रेसिप्रोकल हो जाएगा पाई अपॉन 180 रेडियन। आपको ये दो रिलेशन याद रखने हैं। कौन कौन से दो relation? 1 radian is equal to 180 upon pi and 1 degree is equal to pi upon 180। अगर आपको ये याद नहीं है तो ये एक सिंपल फॉर्मूला आपको याद होगा कि pi radian is equal to 180 degree, तो आप ये दो में से कोई भी फॉर्मूला आपने आप बना सकते हो। Is it clear? तो चलो बच्चा, अब हम ऐसे भी पॉइंट देखते हैं जो आपको जे डबल ई एग्जाम के लिए काम आएंगे। तो स्टूडेंट्स अब हम स्टार्ट करते हैं relation between degree, radian and grades. ये कंसेप्ट जे डबल ई के लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राइट। अब हम देखते हैं कि इन तीनों के बीच में क्या रिलेशन है। वो degree upon 90, grade upon 100 and two R upon pi. अगर किसी भी दो वैल्यू आपको गिवन है और इन दोनों के बीच में कंपेराइज करोगे तो आपको डिग्री या फिर ग्रेड मेजरमेंट में जो कुछ भी आपको अननोन वैल्यू है वो मिल जाएगी। इसी प्रकार से अगर ग्रेड और रेडियन इन दोनों का हम कंपैरिजन करते हैं तो ये दो में से कोई भी एक वैल्यू जो अननोन है वो आपको मिल जाएगी। अब जो बच्चों नोट्स है यहाँ पे वो बहुत ही काम की नोट्स है, वो हम देखते हैं। First one is the angle between two consecutive digit in a clock is 30 degree, यानी हमें मालूम है कि क्लॉक हमारी है वो सर्कुलर है। ओके, एक सर्कल कितना एंगल बनाता है? 360 डिग्री का, ये भी आप जानते हो। अब इसको मैंने 12 इक्वल हिस्सों में डिवाइड कर दिया तो दो हिस्सों के बीच में यानी टू कंसेक्यूटिव नंबर्स यानी 2 एंड 3, इसके बीच में कितना एंगल बनता है? 30 डिग्री का। Okay, as well as second point भी वही बोल रहा है, the hour hands rotates through an angle of 30 degree in 1 hours, क्योंकि 1 आवर्स में वो सिर्फ 5 मिनट जितना ही डिस्टेंस कवर करता है। As well as third point is minute hand rotates through an angle 6 degree in 1 minute, यानी एक मिनट में मिनट हैंड 6 डिग्री जितना एंगल कवर करता है, तभी जाके वो 5 मिनट में 30 डिग्री होगा। ओके, ये सारे कन्वर्सेशंस आपको आने चाहिए। अब हम देखेंगे how to convert radian angle into degree and degree measurement to radian, यानी इन दोनों के बीच में जो कंपैरिजन हमने देखी थी वही कंपैरिजन से हम एंगल फाइंड करेंगे। अगर आपको रेडियन में गिवन है तो इसको डिग्री में कन्वर्ट करना है, एज वेल एज डिग्री में गिवन है तो रेडियन में कन्वर्ट करना है। बच्चों ये ऐसी बात हुई कि अगर आपको बोला है कि 1 metre is equal to 100 centimetre होता है, ओके, तो मैं ऐसा बोलता हूं कि 5 मीटर इज इक्वल टू कितना, तो आप बोलोगे 500 सेंटीमीटर। ये वही बात हुई। आगे देखते हैं। तो चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर 1 स्टार्ट करते हैं, रेडियन टू डिग्री, यानी रेडियन मेजरमेंट में से आपको डिग्री में जाना है, राइट। आपको फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है 2 pi by 15 radian is equal to how much degree, यानी 2 पाई बाई 15 हमने देखा था कि 1 radian is equal to 180 upon pi. एक बार फिर से लिखता हूँ, 1 radian is equal to 180 degree upon pi. तो यहाँ पे 2 पाई बाई 15 इंटू क्या हो जाएगा, 180 अपॉन पाई, ये डिग्री में आ जाएगा, यानी ये पूरी वैल्यू अब कन्वर्ट हो गई है डिग्री में। इसका कैंसिलेशन हो जाने के बाद आपका आंसर आएगा 24 डिग्री। यहाँ से ये पाई कैंसिल हो गया और ये 15 ट्वेल्व होता है 180, तो 12 टू ज़ा हुआ 24। जो भी आपका आंसर आया वो आंसर आया अब डिग्री में। इसी तरह से सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, 6 radian is equal to how much degree. आपको मालूम है 6 इंटू में क्या करने वाला हूँ, 180 अपॉन पाई, अब पूरे के ऊपर हो गई है डिग्री। अब यहाँ पे पाई की वैल्यू कैंसिल आउट नहीं हो रही है। क्वेश्चन 1 में देखा कि पाई की वैल्यू कैंसिल हो रही थी, यहाँ पे तो कैंसिल नहीं हो रही है, तो क्या करेंगे 22 बाई 7 उसकी वो वैल्यू पुट करेंगे। यहाँ पे 3.14 अलाउड नहीं है। सारे क्वेश्चन के अंदर पाई की वैल्यू आपको क्या पुट करनी है, 22 बाई 7। ओके, और यहाँ पे कैलकुलेटर के बिना ही आपको करना है। मैक्सिमम ट्राई ऐसे ही करो कि बिना कैलकुलेटर के आप सारे मल्टीप्लिकेशन डिवीजन खुद ट्राई करो। ओके, अब यहाँ से 22 और ये कैंसिल होता है 90 डिग्री और ये होता है 11 टू ज़ा ट्वेंटी टू, तो ये होगा 90 into seven into six upon eleven degree. इन सब का मल्टीप्लिकेशन होता है three seven eight zero upon eleven degree. अब हम बच्चों करेंगे डिग्री, मिनट और सेकंड में कन्वर्जेशन, यानी ये जो आपको फ्रैक्शन मिला उसको कन्वर्ट करता हूं मिक्स फ्रैक्शन में। तो मिक्स फ्रैक्शन में इतनी वैल्यू इंटीजर्स आई, यानी three four three integer, seven upon eleven fraction. तो जो भी आपको इंटीजर मिला उसको मैंने बाहर निकाल दिया, वो हो गई मेरी डिग्री। अब अंदर जो अभी बच रहा है वो क्या होगा, मिनट, यानी उसको मैंने 60 से मल्टीपल किया और यहाँ पे निशानी लगा दी मिनट की। अब सिक्सटी इंटू सेवन होगा, वो होगा फोर ट्वेंटी अपॉन इलेवन। इसको फिर से आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये फ्रैक्शन है तो आपको मिक्स फ्रैक्शन बनाना पड़ेगा, यानी कोई वैल्यू इंटीजर आएगी। तो देखो बच्चों यहाँ पे 38 वो इंटीजर आ रहा था तो इसको मैंने बाहर भेज दिया, अंदर बचता है 2। अब two by eleven into sixty, अब ये हो गया डिग्री, ये हो गया मिनट और ये हो गया सेकेंड्स। तो सिक्सटी इंटू टू करो तो होगा one twenty, one twenty by eleven करते ही आपका आंसर इलेवन पॉइंट समथिंग आ रहा है। तो ये हो गया इलेवन, अ, सेकेंड्स। तो मेरा फाइनल आंसर क्या हुआ, three forty three degree thirty eight minute and eleven seconds. अब हम देखते हैं बच्चों डिग्री टू रेडियन कन्वर्जेशन। सबसे पहला क्वेश्चन गिवन है 340 डिग्री इज इक्वल टू क्या होता है। तो हमको ये भी मालूम है कि हमने ऊपर ही देखा था, क्या देखा था कि अगर आपको ऐसा बोलते हैं कि वन डिग्री ऐसा बोला है, इसको कन्वर्ट करना है रेडियन के अंदर, तो आप क्या करोगे, पाई अपॉन 180 रेडियन, आप ऐसा करोगे, राइट। तो यानी यहाँ पे सिर्फ मल्टीप्लिकेशन करना है पाई अपॉन 180 से और पूरा ब्रैकेट के ऊपर आ जाएगा रेडियन। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है, हाँ वैल्यू कैंसिल हो रही है, टू से कटेगा तो ये हो जाएगा सेवनटीन अपॉन नाइन, ऊपर रहेगा पाई, ये आपका आंसर आ गया। यानी यहाँ पे आंसर आता है पाई के फॉर्म में और वहां पे आंसर आता था डिग्री के फॉर्म में। ओके, यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन भी गिवन है, five degree thirty seven minutes and thirty seconds. इसको कन्वर्ट करना है तो सबसे पहले बच्चों यहां से स्टार्टिंग करेंगे, यानी यहां से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले जो भी सेकंड है इसको कन्वर्ट करेंगे मिनट के अंदर, बाद में जो भी आंसर आया वो सारा मिनट में हो जाएगा। अब मिनट में से हम कन्वर्ट करेंगे डिग्री के अंदर और उसके बाद मिनट में से डिग्री हो जाने के बाद हम उसको रेडियन में कन्वर्ट करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गिवन है thirty minutes, sorry thirty seconds, वो होता है वन हाफ मिनट, यानी sixty seconds is equal to आपको मालूम है वन मिनट, तो thirty seconds is equal to one by two यानी हाफ मिनट। अब ये हाफ मिनट है और ये थर्टी सेवन भी मिनट है, तो उसको अंदर मल्टीप्लाई कर दूं तो ये पूरा मिनट में आ गया। अब thirty seven integers one by two fraction minute. अब इसका मल्टीप्लाई होते ही ये होगा seventeen five by two minute. फिर से हमको इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, कहाँ पे कन्वर्ट करना पड़ेगा, डिग्री में। तो डिग्री में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा, वन बाई सिक्सटी से। तो ये हो गया डिग्री में, यानी इसका कैंसिलेशन हो जाने के बाद आपका आंसर आता है फाइव अपॉन एट डिग्री। अब देखो बच्चा, इस इतना आंसर मेरा डिग्री में कन्वर्ट हो गया है, लेकिन क्वेश्चन में आगे फाइव डिग्री भी तो गिवन है ना, तो ये फाइव इंटीजर रहेगा और ये जो वैल्यू मिली अब पूरे के ऊपर आ जाएगी यहाँ पे डिग्री। यानी पहले मैंने ये स्टेप को कवर किया सेकंड्स में थे मिनट में, बाद में ये स्टेप को कवर किया मिनट में से डिग्री में, बाद में जो भी आंसर आया उसको पूरे डिग्री में ले आया, यानी five integers five upon eight degree, उसको कन्वर्ट करते ही आंसर मेरे को मिलता है forty five by eight degree. अब देखो बच्चों, यहाँ पे फोर्टी फाइव बाई एट को हम आगे कुछ नहीं कर सकते, यानी उसका आंसर तो डेसिमल में आएगा। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, सीधे डिग्री में से रेडियन में कन्वर्ट कर देता हूँ, तो वो हो जाएगा forty five by eight into pi upon one eighty radian. तो आपका आंसर आता है पाई बाई थर्टी टू radian. इसी टाइप से कई सारे सम की प्रैक्टिस करनी है आपको।